सूरत के वेड रोड क्षेत्र के निवासी श्रमजीवी परिवार की एक 10 वर्षीय नाबालिग बच्ची पर पड़ोस में ही रहने वाले एक 35 वर्षीय एचआईवी ग्रस्त युवक ने बलात्कार किया। आपको बता दें कि कक्षा चार में अभ्यास करने वाली एक 10 वर्षीय मासूम बच्ची जो कि एक मेहनतू और श्रमजीवी परिवार से हैं, पीड़ित परिवार के पड़ोस के निवासी जो कि टेलर के व्यवसाय के साथ जुड़े हैं और एचआईवी ग्रस्त भी हैं। अपराधी युवक के परिवार में उसकी पत्नी सहित दो बच्चे भी हैं। आपको बताते चले कि चार वर्षीय नाबालिग बच्ची गत रविवार को अपने घर के बाहर खेल रही थी, तभी आरोपी युवक ने उस लड़की को अपनी बातों के जाल में फंसाकर अपने घर पर बुलवाया और कहा कि हम दोनों दोस्त हैं और मुझे तेरे कपड़े सिलने के लिए तेरे कपड़ों का नाप लेना है। इस तरह वो हवसखोर युवक बच्ची को अपनी बातों के जाल में फंसाकर अपने घर में के एक कमरे में ले गया और वहां उस मासूम बच्ची की अश्लील वीडियो बनाकर उसे धमकाकर उसके साथ जबरन बलात्कार किया। इस घटना से मासूम बच्ची बहुत ही घबरा गई और जैसे तैसे उस दरिंदे के चुंगल से अपने आप को छुड़वाकर अपने घर पर आई और वो दर्द से कर्राह कर्राह कर अपनी बात अपने परिवार वालों को बताई। परिवार वालों ने तुरंत सूरत के चौक बाजार पुलिस थाने में शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज किया और पीड़ित मासूम बच्ची की फॉरेंसिक जांच करवाकर उसे एंटीडोट दिया गया और मासूम बच्ची के साथ बलात्कार करने वाले अपराधी को पुलिस ने गिरफ्त में लेकर सलाखों के पीछे पहुंचाया और आगे की जांच पुलिस ने शुरू की है। Report by Yasin.